अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मदरसा मौलाना आज़ाद अपर प्राइमरी स्कूल से उर्दू टीचर। मज़मून यानी सब्जेक्ट उर्दू, दर्जा यानी क्लास सातवीं। आज हम पढ़ेंगे दर्जा सातवीं का सबक नंबर 8, तोते की चालाकी। पहले हम इसके लफ्ज़ मानी पढ़ेंगे, लफ्ज़ और मानी। पढ़िए और समझे, यानी यह है हमारे लफ्ज़ मानी इस सबक के। परदेस, परदेस यानी वतन से दूर, कहते हैं ना परदेस गया यानी वतन से दूर, अपने देश से दूर। रिहाई यानी छुटकारा। झुंड यानी गिरोह, कहते हैं ना गिरोह में रहते हैं, झुंड में। घुट घुट कर मर जाना, मरना, ये एक मुहावरा है जिसका मतलब है मुसीबत से ज़िंदगी गुजारना या तकलीफ़ से ज़िंदगी गुजारना। घुट घुट कर मर जाना, मुसीबत से ज़िंदगी गुजारना, तकलीफ़ से ज़िंदगी गुजारना। सरहद, किसी मुल्क या इलाके का आखिरी सिरा, जो जिसको कहते हैं हिंदी में सीमा, सीमा नहीं होती है, उसको बोलते हैं सरहद। सरहद यानी जो इलाका आखिरी सिरा होता है, जो भी इलाका है या कोई जगह है उसका, उसको बोलते हैं सरहद। पयाम यानी पैगाम, पयाम का मानी क्या होगा? पैगाम। ठंडा होना, ये भी एक मुहावरा है जिसका मतलब है मर जाना। अजीज़ यानी प्यारा रिश्तेदार। सदमा, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा तकलीफ़। रंज यानी गम, दुख। माजरा यानी किस्सा। रंजीदा, रंजीदा का क्या मतलब? उदास, यानी इतने रंजीदा क्यों हो, उदास क्यों हो। मलामत करना यानी बुरा भला कहना। हर्ज यानी नुकसान, कहते ना इसको करने में हर्ज ही क्या नहीं, यानी कि ये काम करने में क्या नुकसान है, तो हर्ज का मानी होगा नुकसान। खिरमन यानी अनाज का वो ढेर जिससे भूसा अलग न किया गया हो, मतलब जब भूसा अलग हो जाता है तब अनाज अनाज अलग होता है, लेकिन जब तक अलग नहीं करते हैं तो वो साथ में रहते हैं, ऐसी कटी हुई फसल होती है, उनको अलग करना पड़ता है, तो जो भूसा हटा हुआ नहीं होता है, अनाज पे ही लगा हुआ होता है, उसको बोलते हैं खिरमन। ये हो गया हमारे लफ्ज़ मानी। ये आपको नोटबुक में अच्छे से करना है और याद करना है। फिर मिलेंगे, अल्लाह हाफिज़।